जारी एजा कप 2023 में सोमवार को पाकिस्तान की 228 रनों के विशाल अंतर से मिली शर्मनाख हार के बाद सन्न रह गए मैच से पहले भारतियों को ग्यान बांट रहे उसके पूर्व क्रिकेटर अब सदमे से बाहर आ रहे है इसकी कड़ी में पूर्व कपतान शाहीन आफरीदी ने अपनी टीम के लिए बहुत बड़ी टिपणी कर दिये साथ ही उन्होंने कहा कि टीम रोहित मैदान पर हर विभाग में नंबर वन टीम की तरह खेली आफरीदी ने इस मुकाबले पर कमेंट करते हुए ट्विटर पर कहा जीत हार मैच का हिस्सा है लेकिन लडाई न लड़ना और जीत का इरादा न दिखाना बहुत ही ज्यादा खराब बात है और वास्तव में यही बात मैंने अपने पिछले ट्वीट में की थी भारत खेल के हर विभाग में नंबर वन टीम की तरह खेला विराट कहली को एक और उपलब्धी पर बधाई आपने और केल राहुल ने शांदार शतक जड़ा आम तोर पर ऐसी जीतों के बाद किसी भी टीम के दिगजों का गला सूख जाता है पाकिस्तानी पूर्व दिगजों के साथ भी ऐसा ही हुआ वैसे परोसी पूर्व दिगज भारतियों की कम ही तारीफ करते हैं लेकिन अगर इतने अंतर पर भी नहीं करेंगे तो भला कब करेंगे वैसे आफरीदी के इस बयान पर ऐसे फैंस हर जगह पाए जाते हैं